नमस्कार प्यारे साथियों, आवाज आ रही? चेक करो एक बार। Hello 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 hello, ठीक है। नमस्कार प्यारे साथियों, मैं संदीप चौधरी आप सभी का स्वागत करता हूं आपके अपने परिवार Rojgar with Ankit पर। कैसे हैं आप सभी? भाई आज यार पता है यार गड़बड़ हो गई, आज गड़बड़ हो गई। अभी आप लोग कहोगे संदीप भैया आप इतनी लेट कैसे हो? आप लोगों ने अगर ध्यान दिया हो तो यार पता है आज गलत थोड़ी सी क्लास जो है वो गलत, मतलब मैं ये कहूंगा कि होनी तो आप लोगों के थंबनेल पर लाइव थी और गलती से हमारे एडिटर ने उसे SSC जीडी के थंबनेल पर लाइव कर दिया। आप लोग सोच रहे होंगे भैया जी लेट हो गए। मैं पिछले आठ मिनट से क्लास ले रहा हूं, आठ मिनट से पढ़ा रहा था वहां पे बच्चे, लगभग छह छह सात मिनट पढ़ा रहा हूं। और बच्चे आप अब क्लास तो सीधी सी बात है जहां लाइव होगी वहीं चलेगी। फिर अचानक से बच्चों ने कमेंट करने शुरू करे, अचानक से बच्चे बोले कि भैया गलत मतलब ये कहाँ पे लाइव हो गई क्लास। तो इस वजह से प्यारे दोस्तों क्षमा चाहता हूँ, थोड़ा सा लेट हो गया हूँ, कोई बात नहीं है, क्योंकि जानबूझकर नहीं हुआ हूँ। पढ़ा तो पिछले आठ मिनट से रहा था लेकिन दिक्कत हो गई, तो आप लोग समझ सकते हैं, सही है। चलो, तो जो हमारी क्लास है वो क्लास है न्याय निगमन की, मतलब स्लॉग्स की, न्याय निगमन की मतलब स्लॉग्स की। अच्छा कितने लोग थे आ, तो बताओ एक बार जल्दी से, क्या बात एकदम समझ में आई है? चलो बहुत बढ़िया, सभी के लिए गुड इवनिंग भाई। तो ध्यान से समझेंगे, सबसे पहले मैं आपको बेसिक बताता हूं क्या है, बेसिक बताता हूं क्या है। प्यारे दोस्तों सुनो, मैंने क्या कहा, मैंने कहा कुछ, मैंने कहा कुछ ए बी है। अगर मैंने आपसे कहा इस स्लॉग्स में तीन चीजों को बहुत ध्यान से समझना है कि ये तीन चीजें क्या होती हैं, तो मैंने कहा कुछ ए बी है, ये क्या है, ए है। कह रहा है कुछ ए बी है तो ये कुछ ए क्या हो गई, बी हो। बात आ गई समझ में। मैंने कहा कुछ ए बी हो गई तो यानी ए का थोड़ा सा भाग बी के अंदर है। बात आई समझ में? ए का थोड़ा सा भाग बी के अंदर है। फिर मैंने कहा दूसरी कंडीशन बनेगी सभी की, दूसरी कंडीशन सभी की बनेगी। कुछ का जो मतलब होगा वो सम होगा, कुछ का जो मतलब होगा वो सम होगा, सभी का जो मतलब होगा वो ऑल होगा। क्या कहेंगे भैया जी? अगर मैं कहूंगा सभी ए बी हैं तो मेरे भाई मेरे दोस्त सभी ए बी हैं, ये ए हो गए, और जितने भी ए हैं वो सभी बी हो गए। तो ए के ऊपर किसका सर्कल आ गया, बी का सर्कल आ गया। तो दो पॉइंट तो ये होते हैं इसमें, एक होता है कुछ वाला पॉइंट और एक होता है सभी वाला पॉइंट। और अगला पॉइंट क्या होता है, अगला पॉइंट होता है कोई नहीं का पॉइंट।
अगला पॉइंट होता है कोई नहीं का पॉइंट, जिसे इंग्लिश में नो बोल दिया जाता है। तो मैं कहूंगा कोई नहीं मतलब कोई ए बी नहीं है, तो हम लोग कहेंगे ये ए हो गया और कोई भी ए बी नहीं है, तो ए अलग है और बी अलग है, ए अलग है और बी अलग है, अर्थात कोई भी ए बी नहीं है। क्या कहूंगा? कोई भी ए बी नहीं है। बात आ रही है समझ में? बात आ रही है समझ में यहां तक की? बोलो सबको क्लियर है? बहुत बढ़िया। तो ध्यान से समझो, अगर मैं इन सब बातों को समझ जाता हूं तो ये चैप्टर मेरे लिए बहुत आसान हो जाता है, ठीक है। अब जैसे कि मैं क्वेश्चन की बात करूंगा तो ये आज की क्लास का पहला क्वेश्चन है और मुझे पता है आप इसका आंसर दे पाओगे। ओहो ठीक है, हाँ भाई सभी प्यारे साथी बजा बताएंगे क्या आप लोगों को आवाज आ रही है? चलो अब रहने दो। तो ध्यान से समझो, आज बच्चे आज आज एडजस्ट कर लेंगे, आज ऐसी ही पीडीएफ रहेगी आपकी, ठीक है। कभी कभी सफेद पे भी पढ़ लिया करो, सफेद रंग तो तुम्हारा वैसे भी तुम्हें हर चीज भूरी अच्छी लगती है। आ जाओ। तो मैंने कहा पहला कथन है सभी पुस्तकें पेंसिल हैं, सही है। मैंने कहा सभी पुस्तकें पेंसिल हैं, तो ये हो गई पुस्तकें। ध्यान से सुनना, मैंने कहा ये पुस्तकें हो गई और सभी पुस्तकें क्या हैं? पेंसिल हैं, तो ये सभी की सभी पुस्तक पेंसिल हो गई, ये पेंसिल आ गया। बताओ यहां तक बात समझ में आई कि नहीं? और दूसरा वाला कह रहा है कि कुछ पेंसिल पिन है, तो मैंने कुछ पेंसिल को क्या बना दिया? कुछ पेंसिल को मैंने पिन बना दिया। मुझे बताओ डायग्राम कंप्लीट हुआ कि नहीं हुआ? डायग्राम आपका कंप्लीट होगा। अब यहां इस कथन में जो मैंने डायग्राम बनाए इसके हिसाब से मुझे निष्कर्ष सॉल्व करने हैं। तो पहला निष्कर्ष है कुछ पिन पुस्तक है। पहला है कुछ पिन पुस्तक है। तो बच्चे पिन और पुस्तक दोनों अलग अलग हैं, इसका मतलब पहला वाला सही नहीं है, पहला वाला सही नहीं है। दूसरा वाला कह रहा है कि कोई पेन पुस्तक नहीं है। मेरी बात ध्यान से सुनना, ऊपर जो कथन दिए गए हैं वो दोनों के दोनों कथन क्या हैं दोस्तों? वो दोनों के दोनों कथन पॉजिटिव हैं।
प्यारे साथी, अगर दोनों कथन पॉजिटिव होते हैं तो निष्कर्ष भी पॉजिटिव बनता है, यानी मैं कहूंगा if our statement is positive then conclusion must be positive and if our statement is negative then conclusion must be negative. कथन सकारात्मक, निष्कर्ष सकारात्मक, कथन नकारात्मक, निष्कर्ष नकारात्मक, अर्थात ये वाला भी गलत है क्योंकि पॉजिटिव से कभी भी नेगेटिव नहीं बनता है। बात क्लियर है? कमेंट चला दो। तो मैंने कहा पॉजिटिव से कभी भी नेगेटिव नहीं बनता है। ये बात बताओ क्या आप लोगों को समझ में आई है भाई? क्या ये बात समझ में आई है? और बच्चे जब आप इतना क्वेश्चन देखकर कर रहे होगे, जब आप इतना क्वेश्चन देखकर कर रहे होगे तो क्या कहोगे? आप कहोगे दोनों में कोई भी अनुसरण नहीं करता, यही तो कहोगे। आप लोग कहोगे भैया जी दोनों में कोई अनुसरण नहीं करता, और बच्चों का आंसर भी यही आ रहा है कि कोई अनुसरण नहीं करता, सही है। लेकिन लेकिन बच्चे अब मेरी बात को आप लोग बहुत ध्यान से सुनो। मैंने कहा इस क्वेश्चन का आंसर आएगा या तो फर्स्ट, या तो फर्स्ट या तो सेकंड। क्या आंसर बोला मैंने? या तो फर्स्ट या तो सेकंड इस क्वेश्चन का आंसर आएगा। अब आप लोग क्या कहोगे? आप लोग कहोगे कि भैया ये क्यों आएगा आंसर, क्यों आएगा, आइदर का केस क्यों लगेगा इसमें? तो आइदर के केस को लगने का सबसे बड़ा कारण यह है कि इस क्वेश्चन के जो निष्कर्ष हैं उनके अंदर तीन नियम पास हो रहे हैं। कितने नियम? तीन नियम पास। सर हमेशा जब कभी किसी निष्कर्ष में तीन नियम पास होंगे तो आइदर का केस लगेगा। सर कौन कौन से वो निष्कर्ष हैं, कौन कौन से वो निष्कर्ष हैं, तो मतलब कौन कौन से वो नियम हैं? तो पहला नियम कहता है, पहला नियम कहता है कि एक सकारात्मक, एक सकारात्मक तथा एक नकारात्मक होना चाहिए। एक सकारात्मक तथा एक नकारात्मक होना चाहिए। मैंने कहा एक पॉजिटिव और एक नेगेटिव होना चाहिए। बात आ रही है समझ में? एक पॉजिटिव और एक नेगेटिव होना चाहिए। तो इस क्वेश्चन में देखो ऊपर वाला कुछ पिन पुस्तक है पॉजिटिव है और ये वाला नेगेटिव है। बात आ रही है? दूसरा ध्यान से समझो। तो मैंने क्या कहा, अब दूसरे वाले पर चलो कि दूसरा वाला क्या है। तो एक सकारात्मक तथा एक नकारात्मक ये हो गई। आगे समझो दूसरा वाला क्या नियम है। तो दूसरा नियम है दोनों दोनों गलत हों। क्या कहा? दोनों गलत हों। तो मुझे बताओ एक बार, क्या दोनों के दोनों गलत हैं? सर ये भी गलत है, ये भी गलत है, सर दोनों के दोनों गलत हैं। और तीसरा नियम कहता है, तीसरा नियम कहता है वेरिएबल, वेरिएबल को इंग्लिश हिंदी में हम बोलेंगे चर। मैंने कहा वेरिएबल समान हो, मैंने कहा वेरिएबल समान हो। बच्चे बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट पढ़ा रहा हूं, तब इसमें आइदर का केस लगेगा। अगर इन तीनों नियमों में से कोई सा भी नियम ऐसा है जो लागू नहीं होता, तीनों में से अगर कोई सा भी नियम ऐसा है जो लागू नहीं होता है, तो मैं कहूंगा फिर मेरे क्वेश्चन का आंसर आएगा दोनों अनुसरण नहीं करते, मतलब कोई अनुसरण नहीं करता, दोनों गलत हैं। तो बच्चे इसका मतलब बात समझ में आई है। तो मैंने आप लोगों से कहा, मैंने आप लोगों से कहा कि यहां तक बात आप लोगों को समझ में आई होगी। बच्चे उम्मीद करता हूं क्वेश्चन का पॉइंट यहां तक क्लियर भी हुआ होगा। अगर ये तीनों नियम लागू होते हैं तो मैं क्या कहूंगा, मैं कहूंगा, मैं कहूंगा आंसर क्या जाएगा, या तो फर्स्ट या सेकंड। बोलो क्लियर है बच्चे? मुझे लगता है आप लोगों को इस कलर को देखने में थोड़ी सी दिक्कत हो रही है। मुझे एक मिनट का टाइम दीजिए, मैं चेंज ही करा लेता हूं फिर, ठीक है ना। चलो मैं एक बार चेंज ही करा लेता हूं, दिखाई नहीं दे रहा है, कोई बात नहीं है, अभी बस एक सेकंड का समय देंगे, बिल्कुल पूरी पीडीएफ चेंज करा देते हैं। नवीन जी कर दीजिए आप एक बार, बहुत बढ़िया। चलो एकदम टेक्निकल टीम आपकी सेवा में हमेशा हाजिर रहती है। देखो इनके बिना हम कुछ भी नहीं है, कुछ भी नहीं है नवीन भाई के बिना। मतलब क्लास को ये ही लाइव करते हैं प्रतिदिन, मतलब जब भी क्लास होती है नवीन है, निखिल है, भानु है, ये ही तीन चार दोस्त अपने भाई हैं छोटे, ये ही मतलब इनके ही माध्यम से आपकी क्लास होती है। तो हमारा चेहरा आपको बेशक प्रतिदिन दिखता है, लेकिन हमारे चेहरे को दिखाने के पीछे जो सबसे बड़ी मेहनत और सबसे बड़ा हाथ होता है वो इन्हीं लोगों का होता है। तो उम्मीद करता हूं आप सभी लोग इनकी भी मतलब मेहनत को सलाम करेंगे, इनकी भी मेहनत को समझेंगे, क्योंकि इनके बिना वाकई कुछ संभव नहीं है। मैं बिल्कुल इस बात को बोर्ड पे खड़े होकर वास्तविकता माता शारदे के को मतलब साक्षी मान कह रहा हूं, इनके बिना कुछ भी संभव नहीं। बहुत मेहनत करते हैं ये लोग। चलो तो ध्यान से आ जाओ एक बार। अब दिखाई दे रहा होगा ना आपको, अब बहुत अच्छा दिखाई देगा, दिक्कत ना लीजिए। अब आप लोगों को एकदम शानदार दिखाई देगा। और इस क्वेश्चन का आंसर मैंने अभी अभी आप लोगों को दिया है, और मैंने अभी अभी आपको इसका आंसर क्या दिया कि मैंने आप लोगों से कहा, मैंने आप लोगों से कहा कि भैया आंसर आएगा या तो फर्स्ट या तो सेकंड। बहुत बढ़िया, बहुत शानदार। निशा सिंह कह रही है ब्रेकअप पार्टी दो भाई तब। इस निशा सिंह को तुरंत ब्लॉक कर दो, तुरंत ब्लॉक हटाओ इन्हें। मतलब लड़की होके ब्रेकअप ब्रेकअप ब्रेकअप, मतलब यार हद कर रखी है। मतलब माता पिता यार तुमको पढ़ने के लिए, पढ़ने के लिए मौका दे रहे हैं, और लड़की होके ब्रेकअप जैसे शब्दों का तुम इस्तेमाल टीचर के सामने कर रही हो। ये मुझे लगता है कि कहीं ना कहीं आपके, आपकी समझदारी के बिल्कुल बाहर है, बिल्कुल बाहर है दोस्तों। हाँ या ना भाई, मैं गलत कह रहा हूं? भैया टीचर के सामने अगर तुम इन शब्दों का प्रयोग कर रहे हो कि जी ब्रेकअप ब्रेकअप, अरे यार गुड्डा गुड़िया पढ़ने के लिए माता पिता ने भेजा। आ जाओ तो ध्यान से समझो, मैंने क्या कहा, आराम से समझो।
मैंने कहा नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। आज की क्लास का अगला सवाल ध्यान से देखो। मैंने कहा आज की क्लास का अगला सवाल एक बार सभी प्यारे साथी ध्यान से देखेंगे। लो भाई साहब बोर्ड ही हैंग हो गया। बताओ भाई, सभी साथी बताएंगे क्या कह रहा है ये क्वेश्चन। दूसरा सवाल है, सभी किताबें आंखें हैं, सभी किताबें आंखें हैं, ध्यान से समझेंगे। तो मैंने कहा ये सभी की सभी क्या हो गई, किताब। और क्वेश्चन कह रहा है कि जितनी भी किताब हैं वो सभी की सभी आंखें हैं, तो सभी किताब को आंख मान लिया, सभी किताब आंख है, सभी किताब आंख है। कुछ आंखें पेन हैं तो कुछ आंखें को मैंने क्या मान लिया, कुछ आंखें को मैंने पेन मान लिया। और सभी पेन पेंसिल हैं तो सभी पेन के ऊपर पेंसिल का सर्कल ले आओ, ये सभी पेन पेंसिल हो गए। बात क्लियर है? सही है, बहुत बढ़िया। बच्चे ध्यान से समझेंगे क्या कह रहा है। पहला वाला कह रहा है कुछ पेंसिल किताबें हैं, कह रहा है कुछ पेंसिल किताबें हैं। भैया पेंसिल का सर्कल ये है, किताब का ये है, तुम बताओ क्या दोनों सर्कल कहीं भी टच हो रहे हैं? नहीं हो रहे ना, इसका मतलब पहला वाला गलत है। मुझे एक बार थम्स अप करके और बता दो क्या अब आपको साफ साफ दिखाई दे रहा है सब कुछ, कलर वगैरह सब ओके की रिपोर्ट है? अब बताओ एक बार। दूसरा वाला, कुछ पेंसिल आंखें हैं। हाँ, अगर मैं पेंसिल को देखूं तो ये आंखों से कनेक्ट हो रहा है, पेंसिल आंखों से कनेक्ट हो रहा है, इसका मतलब दूसरा वाला सही है। तो मैंने कहा कि भाई साहब सेकंड अनुसरण करता है। क्या सेकंड अनुसरण करता है? भाई पहला क्वेश्चन तो मैंने बताया था डिटेल में, पहला क्वेश्चन क्लास के शुरू में देखना मैंने डिटेल में बताया था, सही है ना? बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया सूरज कुमार, बिल्कुल सही है बच्चे। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आ जाओ। इस क्वेश्चन में भी दो कथन है और दो निष्कर्ष हैं, बताएंगे मुझे जल्दी से आंसर क्या है, जल्दी से बताओ मुझे आंसर क्या हो जाएगा। हाँ भाई, तो ध्यान से समझो क्या कह रहा है। पहला कथन कह रहा है सभी पुस्तकें रबड़ हैं। तो मैंने कहा ये जितनी भी पुस्तक हैं, मैंने कहा ये जितनी भी पुस्तक हैं ये सभी की सभी क्या हैं, रबड़ हैं।
सभी की सभी पुस्तक रबड़ है और सभी शार्पनर पुस्तक हैं। तो सभी शार्पनर पुस्तक कब होंगे? जब मैं क्या कहूंगा, सभी शार्पनर पुस्तक। जैसे ये सर्कल किसका था? ये सर्कल पुस्तक का था, तो सभी शार्पनर यानी शार्पनर को और अंदर रख दो, ये सभी शार्पनर पुस्तक हो जाएंगे। बात आ रही है समझ में? तो सभी शार्पनर पुस्तक हो जाएंगे। क्वेश्चन कह रहा है पहला, सभी शार्पनर रबड़ हैं, तो शार्पनर रबड़ के ही तो अंदर है, शार्पनर रबड़ के ही अंदर है, तो मैं कहूंगा कि पहला वाला एकदम एकदम सही है। सभी शार्पनर रबड़ है, बिल्कुल सही है बच्चे। दूसरा कह रहा है कुछ पुस्तकें शार्पनर हैं, तो कुछ पुस्तकें बाहर से अंदर की ओर जा रहा है, ये भी सही है, तो दोनों के दोनों सही है। यस, मैं कहूंगा भाई साहब दोनों ही निष्कर्ष अनुसरण सही करते हैं। हम्म? हाँ भाई बताओ, क्लियर है? बताओ जल्दी से, दोनों के दोनों सही हैं, किस किस का जवाब सही हुआ है एक बार बताते चलो भाई। बताओ भाई यहां तक बात क्लियर हुई कि नहीं? बहुत बढ़िया। हाँ भाई, तो मुझे बताओ क्या ये क्वेश्चन क्लियर है बच्चे? नेक्स्ट अगला सवाल आज की क्लास का कह रहा है सभी मेजें पैमाने हैं, बनाओ जल्दी से, सभी मेज पैमाने हैं, तो ये क्या हो गए मेज, और जितने भी मेज हैं वो सभी के सभी पैमाने हैं, तो सभी मेज को मैंने पैमाने मान लिया और ये हो गया पैमाने, सभी मेज पैमाने हो गए। कह रहा है कुछ पैमाने हरे हैं, तो ये कुछ पैमाने को किससे जोड़ दिया? हरा से। बात क्लियर हुई? पहला कह रहा है सभी पैमाने मेज हैं, तो जितने भी पैमाने हैं क्या वो मेज हैं? सभी पैमाने मेज हैं? नहीं सर, ये सभी पैमाने मेज हैं, बाहर से अंदर की ओर जा रहा है तो ये बिल्कुल गलत होगा, सभी पैमाने मेज नहीं हो सकते। दूसरा कह रहा है कुछ मेज हरे हैं, तो सर मेज और हरा भी आपस में टच नहीं है, दोनों गलत हैं। मेज और हरा भी आपस में टच नहीं है। बच्चे बात बताओ क्लियर है क्या? यहां तक बात समझ में आई? दोनों के दोनों गलत हैं, दोनों के दोनों गलत हैं। बहुत बढ़िया, क्या नाम है इनका? अर्पण उपाध्याय। बड़े भैया प्रणाम, मेरे SSC सीपीओ में सैंतालीस क्वेश्चन नंबर हैं भैया पचास में से। बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया, बहुत शानदार। नेक्स्ट क्वेश्चन, अगला सवाल जल्दी से बताओ भाई इसका जवाब।
क्वेश्चन कह रहा है कि कुछ अध्यापक तैराक हैं। ध्यान से समझेंगे, सभी बच्चे आंसर करते चलेंगे साथ के साथ कि कह रहा है कुछ अध्यापक तैराक हैं, तो ये हो गए अध्यापक। और मैंने कहा इन अध्यापक में से कुछ अध्यापक तैराक हैं, तो ये कुछ अध्यापक क्या हो गए, कुछ अध्यापक तैराक हो गए। दूसरा कह रहा है सभी तैराक वैज्ञानिक हैं, तो जितने भी तैराक हैं उनके ऊपर क्या आएगा, वैज्ञानिक। सभी के सभी तैराक वैज्ञानिक हो जाएंगे। सही है भाई। अब क्वेश्चन कह रहा है पहला वाला, कुछ अध्यापक वैज्ञानिक हैं, तो सर कुछ अध्यापक वैज्ञानिक हैं, बिल्कुल सही है। अध्यापक और वैज्ञानिक कुछ के रूप में आपस में कनेक्ट है, तो पहला वाला बिल्कुल सही है। दूसरा कह रहा है कोई तैराक अध्यापक नहीं है। दूसरा कह रहा है कोई तैराक अध्यापक नहीं है, कोई तैराक अध्यापक नहीं है, यानी तैराक अलग है, अध्यापक अलग है। कोई तैराक अध्यापक नहीं। आप ऐसे समझो कि ऊपर दोनों पॉजिटिव है और ये नेगेटिव है, तो पॉजिटिव से तो नेगेटिव कभी भी नहीं बनता, पॉजिटिव से तो नेगेटिव कभी भी नहीं बनता। तो बच्चे मेरे सवाल का आंसर क्या होगा सर, केवल पहला सही है। क्या बोलूंगा, केवल पहला वाला सही है। एक बार नीचे रुको। आ, विशाल त्रिवेदी भैया आपके आशीर्वाद से आज मैंने अपनी नौकरी छोड़ दी है, बहुत बढ़िया, और मेरा सप्लाई इंस्पेक्टर में कॉल लेटर आ गया है, बहुत सुंदर, बहुत जल्द आपके पास मिठाई लेकर आऊंगा। विशाल त्रिवेदी बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया। बच्चे जब मैं इनकी कमेंट पढ़ रहा था तो इन्होंने कहा, पहली लाइन बोली थी भैया मैंने आपके आशीर्वाद से नौकरी छोड़ दी है। मैंने आगे की बात बिना पढ़े बोला बहुत बढ़िया। पता है क्यों? क्योंकि विशाल त्रिवेदी बच्चे इनका लगभग चार चीज में सिलेक्शन हो चुका है। मतलब अभी तक ये पुलिस में थे, अभी तक ये उत्तर प्रदेश पुलिस में थे, अभी इनका यूपी सब इंस्पेक्टर भी निकल गया है, SSC जीडी में भी नंबर है, और अभी एक और आज नई इनका मतलब कॉल लेटर, इनका ज्वाइन लेटर पहुंच चुका है। मतलब कुल मिलाकर आप लोग समझ रहे हैं, आप लोग समझ रहे हैं, जब मैंने पढ़ी थी ना पहले लाइन नौकरी छोड़ दी है, तो मैंने बहुत बढ़िया इस वजह से बोला था क्योंकि मुझे पता था कि चीता ने कोई नया कमाल कर दिया है। क्योंकि कुछ लोग वाकई बहुत शानदार होते हैं। और विशाल त्रिवेदी मेरे दोस्त, मेरे भाई, जो कहते हैं ना स्टूडेंट तो प्रत्येक व्यक्ति बन जाता है, लेकिन लेकिन जो दिल के बहुत नजदीक आ जाते हैं, जो बिल्कुल बिल्कुल परिवार की तरह, हालांकि आप सभी लोग परिवार की तरह ही हैं, लेकिन एक बच्चा ऐसा होता है जो वाकई एक बिल्कुल सगे भाई की तरह हो जाता है। विशाल त्रिवेदी उनमें से ही उनमें से ही एक प्रिय छात्र, प्रिय भाई, प्रिय विद्यार्थी हैं। और कहीं ना कहीं ये नहीं कि केवल इस वजह से कि इन्होंने सिलेक्शन ज्यादा लिए, नहीं, ये एक चीज होती है ना कि व्यक्तित्व है, एक संस्कार की बात होती है और एक मान सम्मान की, गुरुओं के प्रति जो सम्मान होता है, बहुत बढ़िया, बहुत शानदार। विशाल त्रिवेदी आप जीवन भर ऐसे ही हमेशा प्रगति करें, हमेशा आगे बढ़ें और हमेशा दिन प्रतिदिन सफलताओं को प्राप्त करें। बहुत शानदार, बहुत बहुत शुभकामनाएं, बहुत बहुत बधाई आपके लिए। चलो।
बच्चे नेक्स्ट अगले सवाल पर आ जाओ। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कह रहा है, बहुत शानदार क्वेश्चन है, देखो ध्यान से क्या कह रहा है, एक बार ध्यान से समझना इस क्वेश्चन को कि ये क्वेश्चन क्या कह रहा है, बहुत शानदार तरीके से, बहुत बढ़िया। चलो भाई ध्यान से समझना। मैंने कहा कुछ कागज फाइल है, बहुत ध्यान से समझना है, कुछ कागज फाइल है तो ये कौन हो गई, कागज, और कह रहा है कि कुछ कागज फाइल है, तो मैंने कुछ कागज को फाइल मान लिया, ये कुछ कागज क्या हो गए, फाइल हो गए। कुछ कागज को मैंने फाइल मान लिया तो कुछ कागज फाइल हो गए, और कुछ फाइलें पेन हैं तो ये कुछ फाइल को मैंने पेन मान लिया। बात आ गई समझ में? कुछ फाइल को मैंने पेन मान लिया। बहुत सुंदर, बहुत बढ़िया, बहुत शानदार। बताओ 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 क्या कह रहा है क्वेश्चन, क्या कह रहा है? तो पहला वाला कह रहा है कुछ फाइल पेन नहीं है, ये तो नेगेटिव है। बहुत सारे लोग पहले वाले को सही कर रहे हैं, बहुत सारे लोग पहले वाले को सही कर रहे हैं। मेरे दोस्त मैंने क्या कहा, मैंने कहा कि अगर कथन सकारात्मक है तो निष्कर्ष भी सकारात्मक होगा, और ये देखो ये नकारात्मक है, सकारात्मक से नकारात्मक बन ही नहीं सकता, हाँ या ना। दूसरा, दूसरा कह रहा है कुछ पेन कागज है। बच्चे पेन का सर्कल ये है, कागज का ये है, दोनों आसपास नहीं है, दोनों बहुत दूर दूर है। इसका मतलब है दूसरा भी गलत है, तो दोनों के दोनों निष्कर्ष अनुसरण नहीं करते, दोनों के दोनों गलत हैं। ठीक है भाई, बहुत शानदार, बहुत शानदार, बहुत बढ़िया। चलो अगले सवाल पर आ जाते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आज की क्लास का, ध्यान से देखो एक बार, बहुत शानदार तरीके से देखो। मैंने क्या कहा इस क्वेश्चन पर, मैंने आप लोगों से कहा जो क्वेश्चन आप लोग इस समय बोर्ड पर देख पा रहे हैं वो क्वेश्चन क्या है। क्वेश्चन है सभी ड्रम बांसुरियाँ हैं। पहला वाला कथन है सभी ड्रम बांसुरियाँ हैं, तो ये क्या हो गए ड्रम, और जितने भी ड्रम हैं वो सभी के सभी बांसुरी हैं। तो सभी ड्रम क्या हो गए, बांसुरी हो गए, सभी ड्रम बांसुरी हैं, और कुछ बांसुरियाँ लंबी हैं, तो ये कुछ बांसुरी क्या हो गई बच्चे, कुछ बांसुरी लंबी हो गई, कुछ बांसुरी लंबी हो गई, कुछ बांसुरी लंबी हो गई। आगे समझो, पहला कह रहा है कुछ ड्रम लंबे हैं, सर ड्रम ये है लंबा ये है, दोनों के दोनों कनेक्ट नहीं है, दोनों के दोनों कनेक्ट नहीं है। भैया बहुत बहुत धन्यवाद, आपका आशीर्वाद यूँ ही रहे, मैं कुछ नहीं करता केवल पढ़ता हूं। बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया, एकदम शानदार। तो मैंने क्या कहा कि पहला वाला गलत है, दूसरा कह रहा है कोई ड्रम लंबा नहीं है। बच्चे ये पॉजिटिव है, ये नेगेटिव है, पॉजिटिव से नेगेटिव कभी सही नहीं बन सकता।
तो क्या करूं भैया जी, क्या करूं मैं, क्या आंसर कर दूं इस क्वेश्चन का, ध्यान से समझना। सर क्या आंसर करूं, क्या आंसर करूं? सुरजीत शर्मा कह रहे हैं दूसरा सही है। नहीं गुड्डा, मैंने कहा ऊपर दोनों कथन पॉजिटिव हैं। ध्यान रखो, अगर कथन सकारात्मक होता है तो निष्कर्ष भी सकारात्मक होता है। ऋषि यादव लव यू मेरे भाई, ऋषि यादव लव यू। अब सुनो ध्यान से मेरी बात। मैंने कहा कि अभी अभी मैंने आपको एक बात बताई थी जो सबसे पहला नंबर का क्वेश्चन था। प्यारे साथी, आज की क्लास का जो सबसे पहला क्वेश्चन था उसमें मैंने आप लोगों को बताया था कि पहला पॉइंट, अगर मैंने कहा अगर एक कथन, अगर एक कथन सकारात्मक, एक कथन सकारात्मक तथा एक नकारात्मक हो, एक कथन सकारात्मक तथा एक नकारात्मक हो, पहला पॉइंट। दूसरा पॉइंट, दोनों निष्कर्षों के, दोनों निष्कर्षों, दोनों निष्कर्षों के वेरिएबल, दोनों निष्कर्षों के वेरिएबल मतलब चर समान हो। और तीसरा, एक, तीसरा दोनों निष्कर्ष, दोनों निष्कर्ष गलत हो। तो मैंने कहा था कि अगर ये तीन कंडीशन आप लोगों को मिलती है तो आइदर का केस लगेगा। मैंने कहा था अगर ये दोनों कंडीशन मिलती हैं तो क्वेश्चन में आइदर का केस लगेगा। बोलो बात समझ में आ रही है? बहुत सुंदर, बहुत सुंदर, एकदम बढ़िया, जबरदस्त। तो ध्यान से देखो, दोनों के दोनों गलत भी हैं सर। एक सकारात्मक और एक नकारात्मक, ऊपर वाला पॉजिटिव है, नीचे वाला नेगेटिव है। सर दोनों के वेरिएबल सेम है क्या? वेरिएबल क्या होता है? जैसे यहां पर ड्रम लंबा है, यहां भी ड्रम लंबा है, बात आ रही है समझ में? यहां भी ड्रम लंबे, यहां भी ड्रम लंबा, समझ में आ रही है? तो दोनों के अंदर जो चीजें प्रयोग हुई हैं वो वेरिएबल समान है। सर वेरिएबल क्या होता है ये बताओ। अतुल गुप्ता वही बता रहा हूं मेरे भाई। मैंने कहा वेरिएबल का मतलब होता है, जैसे इसमें बोला कुछ ड्रम लंबे, क्या क्या शब्द का प्रयोग हुआ है? ड्रम का और लंबे का। और यहां भी किस किस का हुआ है? ड्रम का और लंबे का। तो मैंने कहा भाई साहब दोनों के दोनों सेम हो जाएंगे। तो ऐसी कंडीशन में मेरे क्वेश्चन का आंसर इधर आएगा, यानी अब आंसर होगा या तो फर्स्ट या तो सेकंड, या तो फर्स्ट या तो सेकंड। बताओ भाई बात समझ में आई कि नहीं?
बोलो आई कि नहीं? नेक्स्ट क्वेश्चन, आज की क्लास का अगला सवाल, आज की क्लास का अगला सवाल बताओ जल्दी से, जवाब क्या होगा? आठवें क्वेश्चन का आंसर बताएंगे एक बार, क्या सही जवाब होगा इस क्वेश्चन का। क्वेश्चन पर आ जाओ एक बार। एक ही बात कही जा रही है बट एक नेगेटिव है, नहीं एक पॉजिटिव एक नेगेटिव होगा तब हम ऐसा करेंगे, ठीक है। चलो तो ध्यान से समझो, सभी दार्शनिक मूर्ख हैं। क्या कहा इसने? सभी दार्शनिक मूर्ख हैं, तो ये हो गए दार्शनिक, और जितने भी दार्शनिक हैं वो सभी मूर्ख हैं, तो सभी दार्शनिकों को मैंने मूर्ख बना दिया, सही है। सभी दार्शनिक मैं, मतलब मैंने मूर्ख नहीं बनाया, ये मूर्ख हो गए। कह रहा है सभी मूर्ख अनपढ़ हैं, तो सभी मूर्खों को क्या बना दिया जाएगा? अनपढ़। देन सभी मूर्ख क्या हो जाएंगे प्यारे साथी? अनपढ़ हो जाएंगे। अब क्वेश्चन के अंदर की कंडीशन है सभी दार्शनिक मूर्ख हैं, सभी मूर्ख अनपढ़ हैं, कंप्लीट डायग्राम बन चुका है। अब ध्यान से समझना क्या कह रहा है, अब ध्यान से समझना क्या कह रहा है। एक मिनट कमेंट रोको। रख बापू तेरी सारी ख्वाहिश पूरी कर दूंगा, वर्दी पहनकर पहला सल्यूट तेरे नाम कर दूंगा। वाह वाह गजब लड़के, गौरव सर का रसगुल्ला, बहुत सुंदर, बहुत बढ़िया। तो ध्यान से समझो क्या कह रहा है बच्चे, आगे की बात को ध्यान से समझो क्या कह रहा है ये क्वेश्चन। मैंने क्या कहा? मैंने कहा सभी दार्शनिक मूर्ख हैं और सभी मूर्ख अनपढ़ हैं। क्वेश्चन को ध्यान से समझो। तो यहां पर पहली लाइन कह रही है सभी दार्शनिक अनपढ़ हैं, तो ये जितने भी दार्शनिक हैं ये अनपढ़ के ही तो अंदर हैं। सभी दार्शनिक अनपढ़ हैं तो सभी दार्शनिक अनपढ़ के अंदर हैं, तो इसका मतलब हुआ पहला वाला सही है, सही है। दूसरा है सभी अनपढ़ दार्शनिक हैं, तो बाहर से अंदर की ओर जा रहा है। ध्यान से सुन लो, सबसे पहला पॉइंट क्या है? मैंने कहा अगर अंदर से बाहर की ओर सभी बोल के जाता है तो सही है, बाहर से अंदर की ओर सभी बोल के जाता है तो गलत है। और कुछ का मैटर दोनों साइड से मैं सही करूंगा। कह रहा है सभी अनपढ़ दार्शनिक हैं, बाहर से अंदर, सभी अनपढ़ दार्शनिक हैं, बाहर से अंदर की ओर सभी बोल के जा रहा है, इसका मतलब यह है कि दूसरा वाला गलत है। सभी अनपढ़ मूर्ख हैं तो सभी बोलकर अनपढ़, सभी अनपढ़ मूर्ख हैं, बाहर से अंदर की ओर फिर से सभी बोल के जा रहा है, देन ये वाला भी गलत है। और कह रहा है कुछ अनपढ़ दार्शनिक हैं तो बाहर से अंदर इस बार क्या बोल के चला? कुछ बोल के, कुछ अनपढ़ दार्शनिक हैं, ये वाला सही है। बताओ भाई बात क्लियर है? बताओ भाई क्या यहां तक बात क्लियर हो जाएगी? क्या कहा मैंने? तो पहला और चौथा वाला सही होगा। ऑप्शन कहां है? ऑप्शन नंबर बी पर है।
ऑप्शन नंबर बी पर है। बहुत बढ़िया, बहुत शानदार, एकदम बेहतरीन। ठीक है भाई, बहुत बढ़िया। अयोध्या टाइम्स कह रहे हैं सर जीडी में आप पढ़ाते हैं। भाई जीडी में राहुल सर और मैं दोनों पढ़ा रहे हैं, किसी भी एक से पढ़ लीजिए आप, कोई दिक्कत नहीं है। और देवेश कुमार क्या कह रहे हैं, संदीप भैया जेवर एयरपोर्ट से राम राम। राम राम भैया, राम राम जी। जेवर वाले हो तो मैं तो ना ये मान लो कि एक बार यहाँ तक की हाथ जोड़कर नमस्ते करनी पड़ेगी, क्योंकि तुम्हारे यहाँ जो महंगाई आई है ना भाई साहब, तुम्हारे यहाँ आई है, पूरे देश में ना होगी इतनी महंगाई इस टाइम तो तुम भाई साहब सब कुछ हो बादशाह। जेवर का हर आदमी जिस पे एक बीघा भी खेत है वो बादशाह आज की तारीख में, इसमें कोई शक ना है। चलो भाई तो नेक्स्ट क्वेश्चन पे आ जाओ एक बार। अगला सवाल आज की क्लास का बताएंगे जल्दी से, इसका आंसर क्या है, जल्दी से बताओ इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या हो जाएगा, बताओ भाई जल्दी से, जल्दी से बताओ बहुत शानदार तरीके से। कुछ प्रधानाचार्य शिक्षक हैं, पहला पॉइंट है कुछ प्रधानाचार्य, तो ये प्रधानाचार्य हो गए। कुछ प्रधानाचार्य शिक्षक हैं तो कुछ प्रधानाचार्य को शिक्षक मान लिया, बात आई समझ में। कुछ प्रधानाचार्य क्या हो गए, शिक्षक हो गए। दूसरा कह रहा है सभी शिक्षक छात्र हैं, तो शिक्षक के ऊपर किसका सर्कल आ गया, सभी शिक्षक और ये छात्र हैं, तो सभी शिक्षक छात्र हो गए। बताओ भाई बात क्लियर है, बोलो कहानी यहां तक क्लियर है। क्वेश्चन कह रहा है पहला सभी प्रधानाचार्य छात्र हैं। सर सभी प्रधानाचार्य छात्र जब होते जब प्रधानाचार्य के ऊपर छात्र का सर्कल होता, तो पहला वाला गलत है, पहला गलत है। दूसरा कह रहा है कुछ छात्र प्रधानाचार्य हैं, तो सर कुछ छात्र प्रधानाचार्य हैं, छात्र छात्र और प्रधानाचार्य का सर्कल कुछ के रूप में जुड़ा हुआ है, इसका मतलब है भाई साहब ये वाला सही है, तो कहूंगा कि दूसरा वाला सही है, ऑप्शन नंबर बी। कहूंगा दूसरा वाला सही है, ऑप्शन नंबर बी। ये रहा नेक्स्ट क्वेश्चन। थोड़ा सा स्पीड से ही चलेंगे बच्चे और मुझे बताते चलेंगे क्या आप सही करते जा रहे हो, मुझे बताते चलेंगे क्या आप सही करते जा रहे हो। क्वेश्चन देखो, सभी आदमी पिता हैं, तो ये कौन हो गए, आदमी। सभी आदमी पिता हैं, तो ये सभी आदमी कौन हो गए, पिता। और सभी पिता भाई हैं, कह रहा है ना सभी पिता भाई हैं, भाई दूसरा यही तो सभी पिता भाई हैं, तो पिता के ऊपर कौन का सर्कल आ जाएगा, भाई का, सभी पिता भाई हो जाएंगे। पहला कह रहा है सभी आदमी भाई हैं, तो भाई साहब आदमी किसके अंदर है, भाई के अंदर है। जब सभी आदमी भाई हैं, आदमी भाई के अंदर है। दीपक कह रहे हैं गुरुजी आप बहुत अच्छा पढ़ाते, thank you मेरे भाई। तो पहला वाला क्या हो गया, सही। सर दूसरा वाला क्या है, दूसरे वाले को देखते ही गलत कर दो क्योंकि ये नेगेटिव है।
आप बस इतनी सी बात समझो, दो पॉजिटिव से नेगेटिव बनता है, दो पॉजिटिव से नेगेटिव बनता है और एक पॉजिटिव और एक नेगेटिव से नेगेटिव बनता है। सही है, दो पॉजिटिव से पॉजिटिव बनता है और एक पॉजिटिव और एक नेगेटिव से नेगेटिव बनता है। ठीक है भाई, नेक्स्ट अगला सवाल बताओ जल्दी से इसका आंसर, जल्दी से बताओ इस प्रश्न का राइट आंसर क्या हो जाएगा, इस प्रश्न का राइट आंसर क्या हो जाएगा बताओ जल्दी, जल्दी से बताएंगे मुझे एक बार आंसर क्या है, जल्दी से बताएंगे मुझे एक बार कि सही आंसर क्या है इस क्वेश्चन का। कुछ प्रबंधक युवा हैं, तो ये हो गए प्रबंधक। कह रहा है कुछ प्रबंधक ऐसे हैं जो युवा हैं, तो कुछ प्रबंधक को युवा बना दिया। और कह रहा है सभी यु, सभी लड़के युवा हैं। ध्यान से सुनना, पहली लाइन बोली थी कुछ प्रबंधक युवा हैं, तो ये कुछ प्रबंधक थे, कुछ प्रबंधक थे और कुछ प्रबंधक क्या थे, युवा थे। और कह रहा है सभी लड़के युवा हैं, तो लड़के किसके अंदर आएंगे, युवा के। बेटा इस बात को ध्यान से समझना, अगर ये कह रहा है सभी लड़के युवा हैं तो लड़के अंदर आएंगे युवा के, क्योंकि सभी लड़के युवा हैं। और अगर ये कहता कि सभी युवा लड़के हैं तो युवा के ऊपर लड़का आता। तो क्वेश्चन को देख लेना एक बार, कह क्या रहा है। पहला कह रहा है कि कुछ लड़के प्रबंधक हैं, कुछ लड़के प्रबंधक हैं। नीचे करो एक बार कमेंट। भैया मेरी सीजीएल की अच्छी तैयारी नहीं है, एग्जाम देना चाहिए या नहीं? बेटा एक बात बता दे, बस मुझे इस बात का जवाब दे दे, क्या युद्ध में बिना लड़े ही हार मान लेनी चाहिए? अगर जवाब है नहीं तो उसी प्रकार से एग्जाम भी देना चाहिए आप लोगों को, यह युद्ध ही है। बात आ गई समझ में? इसके बारे में यही बात कहूंगा। एक बच्चे ने मुझसे, एक बच्चे ने सवाल पूछा है कि भैया जी क्या क्या मेरे एग्जाम की तैयारी नहीं है, क्या मुझे एग्जाम देना चाहिए या नहीं? मैंने कहा, मैंने कहा कि ये ठीक उसी प्रकार से है, बस इस बात का जवाब दे दो, क्या युद्ध में बिना लड़े हथियार डाल देने चाहिए, क्या बिना लड़े आत्मसमर्पण कर देना चाहिए? अगर जवाब है नहीं तो इसका जवाब है हां, आपको एग्जाम देना चाहिए, जरूर देना चाहिए। सही है ना? चलो आ जाओ ध्यान से, क्या कह रहा है। पहला कह रहा है कुछ लड़के प्रबंधक हैं, तो लड़का अलग है प्रबंधक अलग है, सर सही नहीं हो सकता। कुछ लड़के प्रबंधक हैं, सही नहीं हो सकता। दूसरा कह रहा है कुछ प्रबंधक लड़के हैं, जब कुछ लड़के प्रबंधक नहीं है तो कुछ प्रबंधक भी लड़के नहीं हो सकते, तो कुछ प्रबंधक भी लड़के लड़के नहीं हो सकते। बात बताओ भाई, क्लियर है?
बहुत बढ़िया, बहुत शानदार, बहुत बेहतरीन। नेक्स्ट क्वेश्चन आज की क्लास का, ध्यान से देखेंगे क्या कह रहा है, ध्यान से देखो आज की क्लास का अगला सवाल। इसमें तीन कथन है बच्चे, बहुत आराम से सॉल्व करो, देख के क्या कह रहा है। सभी डेस्क पेपर हैं, तो मैंने कहा ये क्या हो गई डेस्क, और सभी डेस्क क्या है पेपर, तो सभी डेस्क को मैंने पेपर बना दिया, सही है। सभी बेंच पेपर हैं, कह रहा है सभी बेंच पेपर हैं, ध्यान से सुनना, अगर सभी बेंच पेपर हैं, अगर सभी बेंच पेपर हैं तो बेंच को पेपर के अंदर कर दो, तो बेंच को पेपर के अंदर कर दो। और कह रहा है कुछ बेंच डेस्क हैं, तो बच्चे बेंच को डेस्क के अंदर कर दो, यानी कि इस प्रकार से कर सकता हूं, सही है। कुछ बेंच डेस्क हो गए, या फिर आप ऐसे समझो, कुल मिलाकर चीजों को ऐसे समझो कि मैं क्या कहूंगा। पहला कह रहा है कुछ पेपर बेंच है, कुछ पेपर बेंच है, तो पेपर यहां है, बेंच यहां है, हंड्रेड परसेंट होंगे, हंड्रेड परसेंट होंगे, बताओ भाई क्लियर है। कुछ पेपर बेंच है। दूसरा कुछ पेपर डेस्क है, कह रहा है कुछ पेपर डेस्क है, तो पेपर यहां कुछ बाहर से अंदर जा रहे हैं, दोनों के दोनों सही हैं, दोनों के दोनों सही हैं, बात क्लियर है। क्या बोलूंगा, दोनों सही हैं, दोनों सही हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन बच्चे, ऐसे सवाल भी मिल जाते हैं, कुछ चपरासी निर्धन होते हैं, इसे कॉमन सेंस का क्वेश्चन बोलेंगे, ये बिल्कुल कॉमन सेंस की तरह है। कॉमन सेंस कैसे, मुझसे पहला पॉइंट कह रहा है कि कुछ चपरासी निर्धन होते हैं, पहला पॉइंट कह रहा है कि कुछ चपरासी निर्धन होते हैं, तो यहां पर दूसरा पॉइंट कह रहा है एक्स निर्धन है, और पहला निष्कर्ष है एक्स चपरासी है। बच्चे मैं कैसे कह दूं कि एक्स चपरासी है, भाई एक्स निर्धन है तो इसका मतलब ये थोड़े ही कि वो चपरासी बोल दूं, क्योंकि उसने ये थोड़े ही बोला है कि जितने भी निर्धन है वो सब चपरासी हैं, सब निर्धन चपरासी होते तब कहता है एक्स चपरासी है। भाई कुछ चपरासी निर्धन होते हैं, सभी तो नहीं होते, और एक्स निर्धन है, पर ये क्या पता कि क्या है। दूसरा कह रहा है एक्स का परिवार बढ़ा रहा है, मुझे क्या पता उसकी कितनी पैदावार है। क्यों भैया <laughs> मुझे नहीं पता इस बारे में कि क्या है क्या नहीं है। तो बच्चे इसका मतलब दोनों के दोनों क्या हैं, ना तो फर्स्ट सही है ना सेकंड सही है, सी ऑप्शन आएगा। ओके बहुत बढ़िया, नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं भैया जी एक बार। और आज तुमसे लाइक वाइक की ना कही तो तुम लोग कर ही ना रहे हैं, क्यों भाई? आज मैंने तुमसे अगर लाइक वाइक की ना कही तो तुम लाइक करोगे ही ना बिल्कुल। चलो मर्जी है जी तुम्हारी, कोई दिक्कत ना है। ध्यान से देखो, ध्यान से देखो क्या कह रहा है। पहला कह रहा है कि कुछ नावें नदियां हैं, तो ये क्या हो गई नाव, और कह रहा है कुछ नाव नदियां हैं तो ये हो गई नदी, कुछ नाव नदी है। सभी फल नदी हैं तो फल किसके अंदर आ जाएंगे, नदी के अंदर।
फल किसके अंदर आ जाएंगे? नदी। थोड़ा सा बड़ा डायग्राम बनाना पड़ेगा बेटा, ये थोड़ा सा बड़ा। जैसे कह रहा है कुछ नाव नदी है तो ये कौन हो गई? नाव। और कुछ नाव नदी है तो ये हो गई नदी। सही है। कह रहा है कि सभी फल नदी है तो फल को, सभी फल नदी हैं तो फल आ जाएगा नदी के अंदर। ये कौन हो गए? फल। सभी फल नदी हैं और सभी पेड़ फल हैं तो पेड़ आ जाएंगे फल के अंदर। बात क्लियर हुई कि नहीं? डायग्राम खत्म। क्वेश्चन जैसे बोल रहा है ऐसे करेंगे। चलो भाई, तो ध्यान से समझो क्या कह रहा है, आगे बढ़ाओ। पहला कह रहा है कुछ पेड़ नदियां हैं, कुछ पेड़ नदियां हैं, तो बाहर से अंदर की ओर जाए या अंदर से बाहर, कुछ पेड़ नदी, पेड़ और नदी का तो हमेशा कंडीशन सही बनेगी ही बनेगी, कोई दिक्कत नहीं है। दूसरा कह रहा है कुछ फल नाव है। दूसरा कह रहा है कुछ फल, कुछ फल नाव है, तो बच्चे कुछ फल नाव नहीं हो सकते, फल अलग है नाव अलग है, फल अलग है नाव अलग है, केवल फर्स्ट अनुसरण करता है। क्या? केवल, केवल फर्स्ट अनुसरण करता है, केवल और केवल फर्स्ट। बोलो क्लियर है बात? बिल्कुल बच्चे बिल्कुल, बहुत शानदार तरीके से आंसर देंगे, बहुत बढ़िया। बिल्कुल सौरभ पटेल, कोई दिक्कत नहीं होगी आपको एग्जाम में, कोई भी दिक्कत नहीं होगी बच्चे। पहले प्री क्वालिफाई करो बहुत अच्छी तरीके से, फिर मेंस पर चलेंगे, सही है, फिर मेंस पर, क्योंकि बच्चे अब प्री में हमारे पास बहुत ज्यादा समय नहीं है। तो कहने का मतलब यह है कि प्रैक्टिस हमें अभी इतनी ही रखनी है कि हम लोग बहुत अच्छी तरीके से प्री को क्वालिफाई कर लें। बेटा समय के पता है एक चीज होती है, समय की डिमांड जिस हिसाब से होती है ना आदमी के जीवन में, आदमी को उसी हिसाब से ढल जाना चाहिए, वो एक शानदार व्यक्ति होता है। मेरे कहने का मतलब क्या है कि अगर मानकर चलो कि मैं अब फिलहाल आप लोगों को पता है एक तारीख से आपके एग्जाम शुरू हैं और मैं आपको एक टॉपिक को कम से कम चार चार पांच पांच दिन पढ़ाता रहूं, तो कहने का मतलब यह है कि मैं आपको उस टॉपिक में तो परफेक्ट कर दूंगा, लेकिन आप लोग जानते हैं कि फिर यहां से बाकी की चीजें तो छूट जाएंगी। एक टॉपिक में चार पांच दिन दूंगा तो बहुत सारे टॉपिक भी तो छूट जाएंगे। और अभी समय की डिमांड ये नहीं है कि मैं तुम्हें एक टॉपिक में पीएचडी करवाऊं, नहीं, अभी समय की डिमांड ये है कि मैं तुम लोगों को हर एक टॉपिक को इतना पढ़ा दूं बस कि आप लोगों का प्री बहुत आराम से निकल जाए। मेरी बात से एग्री हो कि नहीं हो आप सीजीएल के छात्रों, मुझे प्लीज इस बात को जरूर बताना कि एक दो टॉपिक में पीएचडी करवानी है या फिर अभी सारे टॉपिक इस तरीके से लेने कि भाई हमारा प्री निकल जाए, बस मेंस के लिए पीएचडी कर लेंगे, फिलहाल तो हमारे पास प्री निकल जाए। मेरी बात समझ में आ रही है? छोटी सी बात बताई है लेकिन बहुत बढ़िया तरीके से समझ में आई होगी। बच्चे अभी समय के हिसाब से जो व्यक्ति जीवन में चलता है वो हमेशा आगे बढ़ता है, और समय की डिमांड यही है कि हमें अभी प्री निकालना है किसी भी कीमत पर। तो हमको टॉपिक में यह ध्यान नहीं देना कि भैया भैया ने एक दिन में ही खत्म कर दिया, अरे क्वेश्चन आप पेपर में कर दोगे इस बात की गारंटी है। मेंस में हम हाई, मेरी क्या है, मैं तो एक टॉपिक को दस दिन भी पढ़ा सकता हूं, एक टॉपिक को दस दिन भी पढ़ा सकता हूं, लेकिन दस दिन में एक टॉपिक पढ़ाऊं और मान के चलो उस टॉपिक से एक ही क्वेश्चन आए और बाकी टॉपिक रह जाएं, तो फिर फायदा है क्या? कुछ भी नहीं। सीधी सी बात है, सीधी सी बात है कि भाई साहब, भाई साहब हमको इस तरीके से पढ़ना है, प्री हो जाए हमारा। पहले पहला कह रहा है कुछ टेबल घर है, आंसर बताओ जल्दी से इसका। तो ये हो गए टेबल, और कुछ टेबल क्या हो गए घर, तो कुछ टेबल को मैंने घर मान लिया। दूसरा है कुछ घर फूल हैं, तो कुछ घर को मैंने फूल मान लिया। और तीसरा कुछ फूल सड़क हैं, तो कुछ फूल को मैंने सड़क मान लिया। सही है मेरे भाई। पहला कह रहा है कुछ सड़क टेबल हैं, भाई साहब सड़क यहां टेबल यहां कैसे हो जाएंगे? नहीं हो सकते, गलत हो गया। दूसरा वाला ये कह रहा है कि कुछ घर सड़क हैं, तो ये घर हो गए, ये सड़क, घर सड़क बहुत अलग अलग हैं, दोनों के दोनों गलत हैं। कहूंगा बोथ आर रॉन्ग, दोनों के दोनों गलत हैं। क्या बोलूंगा? दोनों गलत हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, सोलहवां सवाल बताएंगे सभी प्यारे साथी इस बार क्या होगा सवाल का आंसर। सभी प्यारे साथी बताएंगे कि क्या होगा सवाल का आंसर, जल्दी से बताओ एक बार। पहला कथन है कुछ पुस्तकें कुर्सियां हैं, तो ये हो गई कुछ पुस्तक, और कुछ पुस्तक क्या हो गई कुर्सी, तो कुछ पुस्तक को मैंने कुर्सी मान लिया। दूसरा कह रहा है कुछ कुर्सियां डेस्क हैं, तो कुछ कुर्सियां को मैंने डेस्क मान लिया। और तीसरा कह रहा है सभी डेस्क पिन हैं, तो ये सभी के सभी डेस्क कौन हो गए? सभी के सभी डेस्क पिन हो गए। कंप्लीट हो गया डायग्राम। और पहला वाला कह रहा है कुछ पिन पुस्तक है, कुछ पिन पुस्तक हैं, तो ध्यान से समझो, कुछ पिन पुस्तक हैं, तो मैंने कहा पिन का सर्कल ये है, पुस्तक ये है, क्या जुड़े हुए हैं? सर बिल्कुल नहीं जुड़े हुए। तो सर कुछ पिन पुस्तक भी नहीं हो सकती क्योंकि ये जुड़े हुए नहीं है। दूसरा कुछ कुर्सियां पिन हैं, तो कुर्सी का सर्कल और पिन का सर्कल आपस में मिला हुआ है, अर्थात दूसरा वाला सही है। तो जवाब आएगा केवल सेकंड फॉलो करता है। क्या होगा? केवल सेकंड फॉलो करता है। चलूं अगले सवाल पर। लो भाई साहब, ये रहा आज का अगला सवाल। जल्दी से बताओ आज की क्लास का अगला सवाल क्या हो जाएगा। जल्दी से बताओ आज की क्लास का अगला सवाल क्या होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आ चुका है। कथन कह रहा है सभी सड़कें बसें हैं। आगे बढ़ाओ भाई, सभी सड़कें बसें हैं, तो ये हो गई सड़क। कह रहा है सभी सड़क बस हैं, तो सभी सड़क को क्या मान लिया? बस मान लिया।
दूसरा कह रहा है सभी बस ट्रेन है, तो सभी बस को क्या मान लूंगा, सभी बस को ट्रेन मान लूंगा। और सभी ट्रेन ट्रक हैं तो सभी ट्रेन को क्या मान लूंगा, सभी ट्रेन को ट्रक मान लूंगा। बात आ गई समझ में, डायग्राम कंप्लीट हो गया। पहला कह रहा है कुछ बसें ट्रक हैं, तो कुछ बसें, कुछ बस किसके अंदर है, ट्रक के अंदर। और अगर कुछ बस ट्रक है तो पहला वाला सही है। दूसरा कह रहा है सभी ट्रक सड़क हैं। मैंने अभी क्या बताया था आपको, मैंने आपसे कहा था अगर सभी ट्रक सड़क हैं तो बाहर से अंदर की ओर, सभी ट्रक बाहर है सड़क अंदर है, तो बाहर से अंदर की ओर सभी बोल के जा रहा है, बाहर से अंदर की ओर सभी बोल के हमेशा गलत होता है, बाहर की ओर सभी अलग होता है। बोलो भाई क्लियर हुआ है बात या नहीं? सर हम रीजनिंग मैथ जीएस करके प्री निकाल सकते हैं, इंग्लिश बहुत कमजोर है सर जी, बहुत बेस्ट पढ़ा रहे हैं लेकिन हमारा लेवल बहुत कम है। भाई फिलहाल ना जितना आपको आता है उसका रिवीजन करो बहुत अच्छी तरीके से, और जितना नहीं आता उससे भी सीखने की कोशिश करो और फिर पेपर दे के आओ बहुत अच्छी तरीके से। ये मान के चलो कि आप लोग ऐसे समझो कि भाई मैंने जो तैयारी की है वो बेस्ट की है। वैसे इसमें कोई डाउट नहीं है, बहुत अच्छा पढ़ाया सर ने, लेकिन जैसे कि आप कह रहे हो कि भैया हमारा तो लेवल ही बहुत कमजोर है उसमें, तो भाई बिल्कुल मैं ये कह रहा हूं कि आप लोग ना बहुत अच्छी तरीके से बचे हुए टाइम में मेहनत करो। ऐसा नहीं है कि आप नहीं सीख पाओगे, पक्का सीख पाओगे, लेकिन सीधी सी बात है कि आप लोग बस ये आपको मानना पड़ेगा कि आप कमजोर नहीं है। जिस दिन आपने ये मान लिया कि मैं कमजोर हूं, अब एक बात बताओ, अगर आपने खुद मान लिया कि मैं कमजोर हूं तो फिर दुनिया की कोई ताकत आपको आ, मतलब मजबूत नहीं बना सकती, क्योंकि आप लोग खुद मान रहे हो कि मैं कमजोर हूं। बच्चे आप अपने अंदर से मानो कि नहीं मैं कमजोर हूं ही नहीं, मैं कर सकता हूं। बच्चे इस दुनिया में ऐसे ऐसे उदाहरण हैं कि उस क्षेत्र में आगे बढ़े हैं, उस क्षेत्र में आगे बढ़े हैं जिस क्षेत्र में वो हमेशा ये कहते थे कि मैं इस क्षेत्र में आगे नहीं बढ़ पाऊंगा, वो बढ़े ना आगे, तो आप भी बढ़ पाओगे, दिक्कत मत लो, आप भी बढ़ पाओगे और उस क्षेत्र के एक दिन सितारे बनोगे आप, मतलब उस क्षेत्र में एक दिन टॉप करके आओगे, तो दिक्कत मत लो, ठीक है। नेक्स्ट अगला सवाल जल्दी से बताओ। सभी औजार लेबल हैं, सभी औजार लेबल हैं, तो ये सभी औजार हो गए और जितने भी औजार हैं वो सभी लेबल हैं, तो सभी औजार को मैंने लेबल बना दिया। और कुछ लेबल घर हैं तो कुछ लेबल को मैंने घर बना दिया, और कह रहा है सभी घर छाते हैं तो सभी घर को मैंने छाते बना दिया। बात क्लियर हुई कि नहीं बच्चे? पहला कह रहा है कुछ छाते औजार हैं, तो सर ये छाते हैं ये औजार हैं, बिल्कुल जुड़े हुए नहीं है, तो पहला वाला गलत है। कुछ घर औजार हैं, कह रहा है कुछ घर औजार हैं, ध्यान से समझो, आगे बढ़ाओ। कुछ घर औजार हैं, जल्दी से बताओ, तो ये घर हो गए और ये औजार बिल्कुल आपस में जुड़े हुए हैं, तो दूसरा वाला सही है। कहूंगा केवल दूसरा वाला निष्कर्ष अनुसरण करता है। बहुत बढ़िया, भानु प्रताप, भानु प्रताप, प्रणाम भैया, प्रणाम भैया, बहुत सुंदर।
बहुत सुंदर, बहुत शानदार। नेक्स्ट क्वेश्चन, अगला सवाल बताओ जल्दी से इसका आंसर क्या है, जल्दी से बताओ इसका आंसर क्या है। सभी चाकू कागज हैं, सभी चाकू, ये क्या हो गए चाकू, और सभी चाकू क्या हैं, कागज हैं, तो ये सभी चाकू कागज हो गए। सभी पेंसिल कागज है। अगर सभी, देखो दोबारा से बड़ा बनाना पड़ेगा, सभी चाकू, ये क्या हो गए चाकू, और सभी चाकू कागज हैं, तो सभी चाकू को मैंने कागज बना दिया, ये कागज हो गई। और आगे कह रहा है कि सभी पेंसिल कागज हैं, तो पेंसिल किसके अंदर आएगी, कागज के अंदर, तो ये पेंसिल हो गई। और कह रहा है सभी फूल पेंसिल हैं, तो फूल आ गए, फ्लावर मतलब सबसे अंदर। पहला कह रहा है सभी फूल कागज हैं, पहला कह रहा है सभी फूल कागज हैं, तो कैसे करूंगा, मैं कहूंगा कि ये फूल हैं, ये कागज है, तो सभी फूल कागज की तो अंदर हैं, तो पहला वाला सही है, पहला वाला सही है। दूसरा कह रहा है कुछ कागज चाकू है, तो ये कागज किसके, कुछ कागज बाहर से अंदर की ओर जा रहा है, तो ये वाला भी सही है, कुछ कागज चाकू है, दोनों के दोनों अनुसरण करते हैं। क्या कहा, दोनों के दोनों अनुसरण करते हैं। बात क्लियर है बच्चे? कुल मिलाकर आंसर आया दोनों निष्कर्ष अनुसरण करते हैं। उम्मीद करता हूं पॉइंट क्लियर हुआ होगा, यहां तक बातें आपको समझ में आई होंगी। और प्यारे दोस्तों, अगर इतनी बातें वाकई समझ में आई हैं तो मुझे प्लीज इस सवाल का आंसर, मुझे इस सवाल का आंसर कमेंट बॉक्स में चाहिए हर व्यक्ति का। मुझे क्लास के बाद इस सवाल का आंसर सबका चाहिए भाई साहब, कमेंट करके इस क्लास के बाद ऑफलाइन वीडियो में सभी को बताना है कि इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या है। प्यारे दोस्त, कल एक नए टॉपिक की शुरुआत करेंगे, कल एक नए टॉपिक की शुरुआत करेंगे। क्यों? क्योंकि इसी टॉपिक को नहीं पढ़ाना है कल, कल एक नया टॉपिक पढ़ेंगे। उसका कारण क्या है? उसका कारण सीधी सी बात है, उसका कारण यह है कि हमें पता है कि हमको बहुत बेहतर करना है, हमको बहुत बेहतर करना है। क्यों? क्योंकि बेहतर इसलिए करना है कि एक टॉपिक के ही पीछे नहीं रहना है। और एक बार जाते जाते क्लास को लाइक जरूर कर देना। सर चेक करिए अठारहवें क्वेश्चन को, अठारहवें को चेक कर ले भाई, 150 से चेक कर लेते हैं। कुछ छाते औजार हैं, यहां से छाता लिया, यहां से छाता लिया, यहां से औजार लिया, घर से घर कट गया, लेबल से लेबल नहीं कटेगा, गलत हो गया। कुछ घर औजार हैं तो यहां से ये घर हो गया है ना, कुछ घर हो गए, ये औजार हो गए, तो लेबल से लेबल नहीं कटेगा। एक मिनट, कुछ घर औजार हैं, ठीक है, तो कुछ घर औजार हैं, तो ये घर हो गए, ये औजार, लेबल से लेबल नहीं कटेगा। हम्म, दूसरा कह रहा है कुछ घर औजार हैं, हाँ बिल्कुल भाई, दूसरा वाला भी गलत है इसमें, बिल्कुल सही कह रहा है ये भाई, दूसरा वाला भी गलत है। Thank you मेरे भाई, क्या नाम था इनका, ढूंढ के लाओ इनका, ढूंढ के लाओ, क्या नाम था इनका। बहुत बढ़िया बेटा, ये औजार और ये जो घर है इसका सर्कल कहाँ मिल रहा है, बिल्कुल सही बात है। इनका नाम था अभिषेक कुमार। अभिषेक कुमार लव you मेरे भाई, बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया।
हाँ बिल्कुल अभिषेक कुमार सही कह रहे हैं आप, दोनों गलत हैं, दोनों गलत हैं। बहुत बढ़िया, बिल्कुल सही है अभिषेक भाई, thank you thank you thank you very much. बहुत बड़ी गलती होने से बचा ली अभिषेक भाई आपने। हाँ बच्चे देखो ध्यान से, क्योंकि डायग्राम में साफ साफ दिख रहा है, डायग्राम सही बनाया, बस हमने जल्दबाजी में गलती की है। जैसे ये कह रहा है कि दूसरा कुछ घर औजार हैं, तो देखो घर का सर्कल ये है, यही वाला तो है, और औजार का सर्कल ये है, यानी कोई भी आपस में बाउंड्री कनेक्ट नहीं है, टच नहीं है, तो इसलिए गलत ही करना था। बात क्लियर है? बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया। सहजल पाल कह रहे हैं सर मैं भी सोच रहा था। बहुत अच्छी बात है बच्चे, बहुत शानदार। और आपकी क्लास का जो होमवर्क है वो यह है ही, तो ठीक है, कल एक नए टॉपिक के साथ आप लोगों से मुलाकात करेंगे। शानदार पढ़ते रहिए, जानदार पढ़ते रहिए, बेहतरीन पढ़ते रहिए। टॉपिकों को अभी हम प्री के हिसाब से पढ़ रहे हैं कि भाई प्री हमारा कैसे भी क्वालिफाई हो जाए, और बहुत बढ़िया हम आगे करेंगे। ठीक है भाई, बहुत बढ़िया। भानु प्रताप थैंक यू मेरे भाई, है ना। भानु प्रताप, सुरजीत, पंकज, सगुन राणा, सुंदर, साक्षी सिंह, है ना, आ, बहुत बढ़िया। रेवती, पायल, सागर, सुरजीत, प्रधान, माधुरी, पंकज, आ, क्या नाम है इनका आगे, संजू, नेहा सिंह, अजय, शगुन राणा, प्रतिमा सैनी, बहुत सुंदर, साक्षी, स्वाति, विजय, पूजा, संतोष, जय माता दी, रिया सिंह, अंकिता, बहुत बढ़िया, सार्थक जैन। ठीक है मेरे भाई, मेरे दोस्त, बहुत बढ़िया। बाकी मिलते हैं अगली क्लास में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, बाय बाय।